हेलो दोस्तों, कैसे हैं? हम लोग पिछले वीडियो में क्या पढ़े थे? light, प्रकाश। इसका हम लोग क्या क्या पढ़े दोस्त? law of reflection पढ़े थे, luminous object, non luminous object पढ़े, हम लोग ट्रांसपेरेंट, translucent, opaque object के बारे में सीखे। आज हम लोग सीखेंगे टाइप्स ऑफ reflection. हम लोग तो ये तो दोस्त समझ गए कि कोई भी चीज़ हमको कब दिखती है, reflection होता है, किसी ऑब्जेक्ट पे light पड़ती है और वो हमारे आंखों तक आती है, तब हमको वो चीज़ दिखती है। हम लोग अब सीखेंगे types of reflection. Types of reflection का मतलब क्या हुआ दोस्त, कितने तरह का reflection होता है? तो हम लोग दोस्त सीखेंगे diffuse reflection, regular reflection, multiple reflection. आप हमसे पूछेंगे सर ये रेगुलर और डिफ्यूज क्या होता है? तो regular reflection और डिफ्यूज और मल्टीपल हम तीनों सीखेंगे दोस्त। जैसे हो गया रेगुलर, डिफ्यूज्ड और मल्टीपल। रेगुलर डिफ्यूज्ड को हम लोग इरेगुलर भी बोलते हैं, ठीक है। डिफ्यूज्ड को हम लोग इरेगुलर भी बोलते हैं। Types of reflection, types of types of reflection बोलते हैं दोस्त। Regular reflection, diffused reflection, multiple reflection. तो एक एक करके हम लोग तीनों के बारे में समझते हैं। regular reflection क्या होता है और diffused reflaction क्या होता है। जब light, जब light किसी प्लेन सरफेस, प्लेन सरफेस से टकराती है तो उसको हम लोग regular reflection बोलते हैं। और जब कोई रफ सरफेस से टकराती है तो उसको हम लोग diffused reflaction बोलते हैं। तो आप बोलेंगे सर प्लेन सरफेस क्या होता है सर? सब तो प्लेन ही है सर, दीवार भी प्लेन है, सब तो प्लेन ही है सर, शर्ट भी प्लेन है, दीवार भी प्लेन है, किताब को भी प्लेन है, सब कुछ प्लेन है। हाँ बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप, सब प्लेन है सर। ये, आ, मार्कर का सर ये सरफेस भी प्लेन है। हाँ सब प्लेन है। आपको लगता है, हमको भी लगता है, हम सबको लगता है। हमारा ज़मीन भी, आ, हमारा ज़मीन का जो फर्श है ये भी प्लेन है दोस्त। लेकिन क्या होता है, अगर आप इसको माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो कुछ इस तरह का दिखेगा। अगर ये सरफेस है तो ये कुछ इस तरह से दिखता है आपको।
अगर बहुत ही ध्यान से देखेंगे, माइक्रोस्कोप से देखेंगे तब, और ऐसे नॉर्मल देखेंगे तो बहुत स्मूथ दिखता है हम लोग को। इस तरह का जब इस पे light पड़ती है, मान लीजिए light सोर्स आती है इसके ऊपर, light सोर्स आती है यहाँ से ऐसे आती है, तो कुछ लाइटें क्या होती हैं, ऐसे रिफ्लेक्ट हो जाती हैं, कुछ लाइटें ऐसे आएंगी और फिर यहाँ से ऐसे रिफ्लेक्ट हो जाएंगी, कुछ लाइटें आएंगी जो यहाँ से ऐसे चली जाएंगी। यानी कि light का आना तो एक डायरेक्शन में है, बट रिफ्लेक्ट होना अलग-अलग डायरेक्शन में हो रहा है दोस्त। देख रहे हैं क्यों ऐसा हो रहा है? सरफेस जो जिगजैग फॉर्म में हो रहा है, तो light जब आएगी इस पे इंसिडेंट होगी तो यहां से होकर हो सकता है ऊपर जाए, हो सकता है दूसरे सरफेस पर टकरा जाए। तो light प्रॉपर तरीके से रिफ्लेक्ट होके नहीं जा पाती है। मतलब जब light, जब light law of reflection को कंप्लीटली फॉलो नहीं करती है, कंप्लीटली फॉलो नहीं कर पा रही है, क्यों आ रही है और इसको अलग-अलग डायरेक्शन में जा रही है। जैसे हम लोग कल क्या सीखे थे, light एक सरफेस पे आएगी और बिल्कुल ऐसे ही लौट जाएगी, ऐसे। इसको हम लोग बोलते थे law of reflection. लेकिन यहां पर प्रॉपरली ये नहीं रिफ्लेक्ट कर पा रही है, अलग-अलग डायरेक्शन में light चली जा रही है। तो light का पूरा हिस्सा हमारे आंखों तक नहीं पहुंच पा रहा है, इस कारण से वो वस्तु प्रॉपर तरीके से हमको नहीं समझ में आती है। तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग दोस्त, इस तरह के रिफ्लेक्शन को हम लोग diffused reflaction बोलते हैं या फिर इरेगुलर रिफ्लेक्शन बोलते हैं। क्लियर है? और जब light किसी सरफेस से टकराकर ये वाले रूल को फॉलो करती है, यानी कि प्रॉपरली रिफ्लेक्ट होती है, यानी कि जितनी आएगी उतनी लौट के जाएगी। इसमें क्या होता है, आती तो पूरी है, लौट के जाती है तो मात्रा कम ज्यादा हो जाता है। और इसमें जितनी light आएंगी, बीम ऑफ रे आएंगी, उतनी ही बीम ऑफ रे निकलेंगी। इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, regular reflection. जैसे हमारा जो आईना होता है, ठीक है, ग्लास, ये हमारा मतलब इसको बोल सकते हैं आप कि यहां से मतलब आईने से प्रॉपर रिफ्लेक्शन होता है दोस्त, regular reflection होता है। और जिस वस्तु से regular reflection होगा, ज्यादातर उम्मीद है कि वहां पर आपको आपका चेहरा दिख जाएगा। जैसे स्टील की थाली, वहां पर भी आपका प्रॉपर रिफ्लेक्शन लगभग हो जाता है, आईना में आपका प्रॉपर रिफ्लेक्शन हो जाता है, इसलिए हम लोग को वहां पर अपना चेहरा दिख पाता है। क्यों? क्योंकि जितना रिफ्लेक्ट हो रहा है उतना ही हमारे आंखों तक भी पहुंच रहा है। उसमें बहुत माइन्यूटली नहीं के बराबर हमारा light खत्म होता है, जितना आया उतना हमारे आंखों तक पहुंच जाता है दोस्त। ठीक है, इस तरह से हम लोग का reflection होता है और हम लोग उसमें अपना चेहरा देख पाते हैं, क्योंकि जितना light रिफ्लेक्ट हो रहा है उतना ही हमारे आंखों तक भी पहुंच रहा है ना। ठीक है, तो रेगुलर और डिफ्यूज्ड हम लोग समझ लिए। अब बोलेंगे सर multiple reflection क्या होता है? दोस्त multiple reflection होता है जब आईना से आपका बहुत ज्यादा इमेजेस बनना शुरू हो जाता है। जब आप एक से ज्यादा आईना को ऐसे अरेंज करते हैं कि आपको आपका इमेज एक से ज्यादा बनना शुरू हो जाएगा, तब आप बोलेंगे सर कैसे संभव है, कैसे संभव है कि एक से ज्यादा इमेज बन जाए? संभव है दोस्त। आप कभी-कभी, अ, गए होंगे, अ, बहुत सारे मॉल्स में कुछ इस तरह का, अ, अरेंजमेंट होता है कि ग्लासेस, या कभी आप सोनार के दुकान में गए होंगे तो वहाँ देखे होंगे वो लोग शीशा को बहुत अच्छे तरीके से अरेंज करके रखते हैं। जब आप जाएंगे तो बहुत तरह तरह का आपका इमेज बनना, अ, आपका, अ, प्रतिबिंब बनना दिख जाएगा आपको। दोस्त एक बार हम गए थे वहाँ पे, अ, क्या बोलते हैं, साइंस सिटी कोलकाता में, वहाँ पर इस तरह से एक, अ, ग्लास का बना हुआ था कि ग्लास को इस तरह से अरेंज किया गया है जिसको क्या बोलते हैं, भूल भुलैया टाइप का उसमें लिखा हुआ था, जिसमें अगर आप जाएंगे तो आपका इतना reflection दिखेगा आपको पता ही नहीं चलेगा उसमें दरवाजा कहाँ है। बहुत सारी मूवीज में भी इस तरह का यूज किया जाता है multiple reflection. क्लैडियोस्कोप आपको याद होगा जब आप क्लास सेवन एट में पढ़ रहे होंगे तो आपके, अ, light चैप्टर में क्लाइडोस्कोप बनाने के लिए दिया हुआ था। उसमें क्या था, multiple reflection का यूसेज दिया हुआ था। एक, अ, ब्रिटिश, अ, साइंटिस्ट थे, अ, क्या नाम था उनका, ब्रेवेस्टर या कुछ इस तरह का उनका नाम था। उन्होंने पहली बार इस क्लाइडोस्कोप के बारे में बताया था, multiple reflection के बारे में बताया था। उसमें क्या होता है, इसमें समझिए, ये कॉम्पिटिटिव लेवल का बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है। पूछा जाता है कि अगर किसी दो मिरर को अगर प्रॉपर किस तरह से अरेंज करें कि उसमें तीन इमेज बन जाए, चार इमेज बन जाए, पांच इमेज बन जाए, कैसे अरेंज करेंगे? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कॉम्पिटिटिव लेवल का, न्यूमेरिकल बेस से आता है दोस्त। उसका फार्मूला होता है 360 डिग्री अपॉन थीटा माइनस वन। ये आपका फार्मूला है नंबर ऑफ इमेजेस का। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है दोस्त, इसको याद रखिएगा, आपको पता चल जाएगा। जैसे मान लेते हैं दो मिरर है, जैसे एग्जांपल देते हैं multiple reflection कैसे होता है अभी आपको बताते हैं। दो मिरर आप ले लीजिए, एक मिरर ऐसे है, एक मिरर ऐसे है, इसको 90 डिग्री पे रखे हैं हम। ये क्या है, 90 डिग्री पे रखे हैं, तो कितना इमेज बनेगा?
अगर दो मिरर को आप घर में भी ट्राई करके देखिएगा, दो मिरर को ऐसे लीजिएगा, उसको 90 डिग्री पर रखिएगा, देखिएगा कितना इमेज बनता है। अपने आप को वहां बीच में रखिएगा, जैसे आप अपने आप को यहां रखे हैं, मान लेते हैं यहां पर आप हैं, तो कितना इमेज बनेगा। तो आपको अगर 90 डिग्री पे है तो यहां पर क्या कीजिए, 360 अपॉन 90 कर दीजिए, माइनस वन कीजिए, नाइन फोर जा thirty six, four minus one equal to three, यानी आपका तीन इमेज बनेगा। एक इमेज बीच में रहेगा, एक इमेज इधर रहेगा, एक इमेज इधर रहेगा, तीन इमेज आपका बनेगा दोस्त। अगर आप इसको 60 डिग्री के एंगल पे रखेंगे तो कितना बनेगा, 60 डिग्री के एंगल रखेंगे तो, तो यहां पर क्या करना है, 360 अपॉन 60 माइनस वन, सिक्सटी कर दीजिएगा, सिक्स सिक्स जा six minus one equal to five, आपका फाइव इमेज बनेगा। जब आप दो मिरर को 60 डिग्री के एंगल पे आप अरेंज कर दीजिएगा तो आपका पांच इमेज बनेगा दोस्त। और इसी प्रिंसिपल पे क्लाइडोस्कोप काम करता है। उसमें क्या होता है, इस तरह का एक, एक ग्लास, एक ग्लास और एक ग्लास, तीन ग्लास को इस तरह से अरेंज किया जाए और इस तरह से बना हुआ रहता है। इसमें आप अंदर में कांच की छोटी-छोटी कलरफुल चूड़ियां डाल दें, ठीक है। और अब एक तरफ से देखेंगे, light को पास होने देंगे, अंदर में बहुत सुंदर सा एक पैटर्न बन के तैयार होता है। यही हमारा क्लाइडोस्कोप होता है दोस्त, ठीक है। और light के रिफ्लेक्शन पे ही बेस्ड हमारा Periscope भी होता है। अब आप बोलेंगे सर Periscope क्या होता है, तो वो हमारा रिफ्लेक्शन पे काम करता है दोस्त, प्रॉपर रिफ्लेक्शन पे काम करता है। जो हम लोग law of reflection हमको फॉलो करता है वो, उसमें क्या होता है, कुछ इस तरह का डिजाइन बना होता है ऐसे, और यहां पर ऐसे होगा, ऐसे। यहां पर दोस्त इन दोनों जगहों पर 45 डिग्री के पोजीशन पे, 45 डिग्री के पोजीशन पे यहां पर ग्लास फिट होता है। अब इसमें जो ग्लास लग जाता है, अगर कोई भी ये इसका इस्तेमाल कहाँ होता है, इसका इस्तेमाल आप देखे होंगे बहुत सारी मूवीज में जहां पर सबमरीन का यूज किया जाता है, सबमरीन में ज़्यादातर इसका यूज होता है। क्यों? सबमरीन में सम, जो मरीन होता है वो पानी के नीचे होता है और उसके ऊपर से इस तरह का एक पाइप टाइप का होता है, इसको हम लोग पानी के बाहर निकाल लेते हैं और पानी के अंदर से यहाँ से अगर कोई देखता है, यहाँ से अगर कोई देखता है तो बाहर में क्या चल रहा है समुद्र के ऊपर में, इनको पानी के अंदर से ही पता चल जाता है। तो इसका, इसको बोलते हैं Periscope, इसको बोलते हैं क्लेडियोस्कोप दोस्त। ये हमारा multiple reflection पे काम करता है और ये हमारा नॉर्मल रिफ्लेक्शन पे काम करता है। इसमें 45 डिग्री के एंगल पे ग्लास को अरेंज करते हैं, याद रखिएगा। इसमें कैसे अरेंज करते हैं, 45 डिग्री पे, और इसको कैसे अरेंज करते हैं दोस्त, 60 डिग्री पे। ये 60 डिग्री का एंगल होता है दोस्त, 60 डिग्री का एंगल होगा, सब 60 डिग्री का एंगल होगा सारा।
और ये कैसे अरेंज होगा? ये 45 डिग्री का एंगल होगा दोस्त, ये सब 45 डिग्री का एंगल होगा, ठीक है। तो ये हमारा Periscope हो जाता है, ये हमारा क्लेडियोस्कोप हो जाता है। क्लियर है? अब हम लोग क्या सीखने वाले हैं दोस्त? कल हम लोग पिछले वीडियो में क्या सीखे थे? पिछले वीडियो में हम लोग को यह जानना था कि आखिर हमारा मिरर में कैसा इमेज बनता है। कल हम लोग Plane mirror पढ़ रहे थे दोस्त, क्योंकि ये हमारा रिफ्लेक्शन था, रिफ्लेक्टिंग सरफेस था। तो Plane mirror में कैसा इमेज बनता है? Plane mirror में दोस्त उसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती है, हम लोग अब इसको क्लीन करके उसके बारे में सीख। ठीक है दोस्त, अब हम लोग क्या सीखते हैं, Plane mirror में कैसे इमेज बनता है उसका कैरेक्टरिस्टिक हम लोग सीखेंगे। तो Plane mirror में जो इमेज बनता है वो वर्चुअल इमेज बनता है। पहला चीज क्या हो गया दोस्त, उसमें वर्चुअल इमेज बनता है। वर्चुअल का मतलब क्या होता है? काल्पनिक, काल्पनिक इमेज बनता है। अब आप बोलेंगे सर काल्पनिक का मतलब क्या होता है? काल्पनिक वैसे इमेज को बोलते हैं जिसको कि हम लोग स्क्रीन पे नहीं उतार सकते हैं, स्क्रीन पे नहीं बना सकते हैं। उसका हम लोग चाहेंगे हार्ड कॉपी बनाना तो हार्ड कॉपी नहीं बन सकता है। जैसे हम लोग अपना फोटो खिंचवाते हैं किसी भी फॉर्म में भरने के लिए, या शादी विवाह में जो फोटो खींचते हैं तो जो फोटो खींच के हम लोग उसका हार्ड कॉपी निकालते हैं कागज़ पे, उसको अपने एल्बम में सजाते हैं, ये सब क्या हो गया? रियल इमेज हो गया, जिसको कि हम लोग पेपर पे उतार सकते हैं। लेकिन जो प्लेन ग्लास में जो हम लोग आईना में जो बनाते हैं उसका क्या होता है, उसको हम लोग नहीं उतार सकते हैं दोस्त, मतलब उसका फोटो नहीं निकाल सकते हैं। मतलब जो वर्चुअल इमेज बनेगा उसको हम लोग कागज पे नहीं उतार सकते हैं, ठीक है। तब आप बोलेंगे सर वर्चुअल का पहचान क्या होगा? तो वर्चुअल जब भी कोई इमेज बनेगा वो कैसा होगा? सीधा होगा, सीधा होगा, सीधा मतलब इरेक्टेड होगा, ठीक है, पहला। दूसरा चीज क्या होगा, इस मिरर की बात कर रहे हैं, एक तो हो गया सीधा, क्लियर है। दूसरा मिरर के, जैसे हम मान लेते हैं यहां मेरा मिरर है, ठीक है, मिरर में हम यहां से देख रहे हैं खुद को, तो यहां से यहां जो मेरी दूरी है मान लेते हैं कितनी दूरी है, एक फीट है, ठीक है, ऐसे मान लेते हैं ये मिरर है, ठीक है, यहां पर मान लेते हैं हम हैं, मान लेते हैं हम हैं, और ठीक है मान लेते हैं हम हैं, थोड़ा अजीब सा बनाए खुद को, ठीक है, तो हम हैं। अब यहां पे हमारी दूरी कितनी है दोस्त, ये दूरी है मान लेते हैं एक फीट, ठीक है। तो हमारा जो ये इमेज कहां बनेगा, इस मिरर के पीछे एक फीट की दूरी पे, एक फीट की दूरी पे एक फीट की दूरी पे बनेगा दोस्त, यानी कि इसकी भी दूरी कितनी होगी, एक फीट। ये मिरर है, इसको क्या बोलते हैं, जितना आप मिरर के बाहर होंगे उतना ही आपका जो इमेज होगा मिरर के अंदर बनेगा, यानी मिरर के पीछे बनेगा। आप मिरर के अंदर थोड़ी घुस रहे हैं, आपका इमेज बनता है वहां पे दोस्त, ठीक है। दूसरी प्रॉपर्टी होगी, पहला क्या हो गया, Plane mirror में, Plane mirror में इमेज कैसा बनता है उसके बारे में बात कर रहे हैं। Plane mirror में पहला जो होता है वर्चुअल इमेज बनेगा, सीधा बनेगा, इरेक्टेड जिसको बोलते हैं। दूसरा, मिरर के बाहर आप जितनी दूरी पे होंगे मिरर के अंदर उतनी ही दूरी पे आपका इमेज बनेगा, यानी कि मिरर के दूसरी तरफ, ठीक है। जो बहुत इंपॉर्टेंट जो इसका कैरेक्टरिस्टिक है, लैटरल इन्वर्जन होता है दोस्त। अब लैटरल इन्वर्जन का मतलब क्या होता है, आप कभी भी आईना के सामने खड़े होंगे तो आप देखिएगा अपना दाहिना हाथ उठा के, आप अपना जब दाहिना हाथ उठाएंगे ना तो लगेगा जैसे कि आप अपना मिरर के अंदर में अपना बायां हाथ उठाए हैं, और जब बायां हाथ उठाइएगा तो आपको लगेगा मिरर के अंदर में दाहिना हाथ उठाए हैं। तो जो आपका जो राइट लेफ्ट बन जाता है और लेफ्ट राइट बन जाता है, मतलब ऐसे क्रॉस हो जाता है, ठीक है। राइट का लेफ्ट बनना, जैसे आपका जो राइट है ये आपको लेफ्ट दिखेगा और जो लेफ्ट है वो आपको कैसा दिखेगा, राइट दिखेगा। तो ये इसको क्या बोलते हैं, लैटरल इन्वर्जन बोलते हैं दोस्त। ये हमारा क्या कहलाता है, लैटरल इन्वर्जन। इसको बोलते हैं दाहिना बाएं दिखना, बाएं का दाहिना दिखना, ठीक है। इसी प्रॉपर्टी पे बेस्ड कहां यूज होता है दोस्त, आप देखे होंगे एम्बुलेंस में एम्बुलेंस उल्टा लिखा रहता है। ऐसा क्यों होता है? ये इसी प्रॉपर्टी पे काम करता है, लैटरल इन्वर्जन पे काम करता है। कैसे काम करता है अब आप देखते हैं। मान लेते हैं कि हम ड्राइवर हैं, ठीक है, हम ड्राइवर हैं। अब मेरा ये साइड मिरर है, क्लियर है, हम ड्राइवर हैं और ये मेरा साइड मिरर है और पीछे एक गाड़ी है, वैन है जो एम्बुलेंस है और उसके ऊपर उल्टा लिखा हुआ है, वहां उल्टा लिखा है तो उसका क्या होगा, जब हम ड्राइवर ड्राइविंग कर रहे हैं तो मेरे साइड मिरर में पीछे वाला गाड़ी दिखेगा, ठीक है। पीछे वाला गाड़ी का चूंकि एम्बुलेंस उल्टा लिखा हुआ है तो मेरे साइड मिरर में कैसा दिखेगा, वो सीधा लिख के आएगा, ठीक है। तो यहां पर हमको एम्बुलेंस सीधा दिखेगा, तो हम क्या करेंगे, अरे बोले अरे भैया एम्बुलेंस है, चलो साइड हट जाओ, एम्बुलेंस को पास होने दो। तो ये जो प्रॉपर्टी है लैटरल इन्वर्जन का, इसका हम लोग यूज करते हैं एम्बुलेंस लिखे हुए में, सबसे ज्यादा यूज होता है दोस्त, ताकि कोई मरीज को तकलीफ ना हो जाए।
ठीक है, पेशेंट बहुत क्रिटिकल सिचुएशन में भी हो सकता है दोस्त, जान भी जा सकती है अगर हम लोग ना उसको पास दें तो। इसलिए इसका इस्तेमाल बहुत अच्छे से होता है एम्बुलेंस में लेटरल इन्वर्जन का। तो हम लोग लगभग सारा प्रॉपर्टी को देख लिए कैसे बनता है काल्पनिक। अब काल्पनिक कैसे बनता है ये हम लोग जब मिरर के साथ साथ spherical mirror में जब इमेज पढ़ेंगे दोस्त, तो वहां पर आपको ये ज्यादा अच्छा समझ में आएगा कि आखिर वर्चुअल इमेज बनता कैसे है। तो आप बोलेंगे सर इमेज वर्चुअल वर्चुअल आप कर रहे हैं सर, काल्पनिक काल्पनिक कर रहे हैं, तो वास्तविक भी तो होना चाहिए। यस, वास्तविक इमेज भी बनता है। वास्तविक इमेज आपको जस्ट बताने के लिए बता दे रहे हैं कि वास्तविक इमेज जब भी बनेगा, रियल इमेज जब भी बनेगा तो वो उल्टा बनेगा। वर्चुअल इमेज हमेशा सीधा बनता है और रियल इमेज हमेशा उल्टा बनता है, यानी कि वो डाउनवर्ड होगा। मतलब हमारा जो भी सर दिख रहा है ना, वो पैर हो जाएगा, पैर हमारा ऊपर हो जाएगा। सोचिए हम लोग उल्टा दिखेंगे ऐसे, मुंडी नीचे पैर ऊपर। क्लियर है? इसको बोलते हैं रियल इमेज। क्लियर हो रहा है दोस्त? अभी हम लोग क्या करेंगे, जब हम लोग spherical mirror पढ़ेंगे तो हम लोग समझेंगे उसके बारे में। तब spherical mirror की बात आती है दोस्त। मिरर कितने तरह का हम लोग पढ़े थे, हम आपको क्या बताए थे? मिरर दो तरह का हम लोग पढ़े थे। एक Plane mirror, पहला क्या था दोस्त? Plane mirror था, और दूसरा क्या था? spherical mirror था। spherical mirror, इसको क्या बोलते हैं? गोलीय दर्पण। गोलीय दर्पण, इसको क्या बोलते हैं? समतल दर्पण। समतल दर्पण। तो आप बोलेंगे गोलीय दर्पण क्या होता है? गोलीय दर्पण मतलब आपको क्या है, एक गेंद देखे ना, तो गेंद, गेंद को हॉलो गेंद होगा, हॉलो, जैसे आप लोग प्लास्टिक वाला गेंद खेले होंगे, याद होगा हम लोग खेलते थे प्लास्टिक वाला गेंद। प्लास्टिक वाला गेंद में क्या होता है, अंदर से वो खाली होता है, खोखला होता है, हॉलो बॉल होता है। तो आप ग्लास का, शीशे का एक हॉलो बॉल का कल्पना कीजिए, शीशा का होना चाहिए, हाँ, शीशे का एक हॉलो बॉल का कल्पना कीजिए। अब इस बॉल को साइड से काट दीजिए। कैसे काटेंगे आपको हम दिखाते हैं। यहां देखिए, ये एक बॉल है, ठीक है। अब क्या कीजिए, इसको काटिए साइड से, काट दिए ऐसे, क्लियर है। इसको काट दीजिए ऐसे, काट दिए, तो ये कैसा दिखेगा? ये हमारा जो इमेज है, एक सेकेंड, इसको थोड़ा सा हम इरेज कर दें तो थोड़ा ज़्यादा अच्छा से हम लोग को समझ में आएगा दोस्त। हम अपने आप को थोड़ा इरेज कर देते हैं।
तो अब इसको अगर इसको हम देखना कोशिश करें तो कैसा दिखेगा दोस्त? ये कुछ ऐसा दिखेगा, दिख रहा है, या फिर ऐसा दिखेगा, जिद जिधर का भी आप पोर्शन पकड़ेंगे उसको उस तरह का दिखेगा। तो अगर आप इसकी बात करते हैं, इसकी बात करते हैं तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? एक ग्लास का टुकड़ा। अभी तक ये मिरर नहीं है, अभी तक ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस नहीं है दोस्त। क्यों नहीं है ये? आप तो आप पूछ सकते हैं सर ये बॉल का टुकड़ा तो है, हाँ है, लेकिन ये मिरर अभी तक नहीं है। क्यों नहीं है मिरर? इसलिए कि ग्लास का ये तो टुकड़ा है ना भाई, मिरर तब बनेगा जब इसके अदर साइड को पॉलिश कर देंगे। जब तक आप पॉलिश नहीं करेंगे मिरर हो ही नहीं सकता है। light जाएगी, light निकल जाएगी। तो क्या करेंगे, यदि आप इसको अंदर से पॉलिश कर देंगे, क्या करेंगे, अंदर से पॉलिश कर देंगे तो रिफ्लेक्टिंग सरफेस कहां हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ये वाला जब रिफ्लेक्टिंग सरफेस बाहर की तरफ होगा, मतलब अगर ये टुकड़ा है और रिफ्लेक्ट इधर से हम पॉलिश कर दिए हैं, रिफ्लेक्टिंग सरफेस ये वाला होगा, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे बताइए, उत्तल दर्पण। क्या बोलेंगे दोस्त? उत्तल दर्पण, उत्तल दर्पण। इसको क्या बोलते हैं हम लोग? कॉन्वेक्स मिरर, कॉन्वेक्स मिरर बोलते हैं दोस्त। यही जब पॉलिश हम लोग बाहर से कर दें, बाहर से पॉलिश कर दें तो रिफ्लेक्टिंग सरफेस अंदर वाला पार्ट हो जाएगा, कर्व वाला पार्ट हो जाएगा। यानी कि जब इधर से पॉलिश कर दें, बाहर से पॉलिश कर दें तो light अंदर से रिफ्लेक्ट करेगी, light अंदर से रिफ्लेक्ट करेगी दोस्त, है ना। तो इसको क्या बोलेंगे? अवतल दर्पण। इसको बोलते हैं कॉन्केव मिरर, ठीक है। अब इसमें क्या होता है दोस्त, ये जो हमारा कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर, अब दोनों मिरर में आप अपने घर में भी इसका एग्जाम्पल आप देख सकते हैं। कैसे देखेंगे?
हम लोग के घर में चम्मच होता है ना दोस्त, तो आप एक बार चम्मच उठाइए, चम्मच को उठा के देखिएगा, एक बार इधर से देखिएगा, एक बार इधर से देखिएगा, आपको गजब गजब टाइप का आपका चेहरा दिखेगा। किसी में बड़ा दिखेगा, किसी में छोटा दिखेगा, एक चेहरा फूला हुआ टाइप का दिखेगा। ऐसा क्यों दिखता है? उसमें अलग-अलग तरह का इमेज बनता है दोस्त। जब वो कॉन्वेक्स मिरर होगा तो उसमें अलग टाइप का इमेज बनेगा, कॉन्केव मिरर होगा तो उसमें अलग टाइप का इमेज बनेगा। तो इमेज किस तरह का बनेगा दोस्त, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Class 10 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बोर्ड एग्जाम में आता है, कॉम्पिटिटिव लेवल में तो कमाल का क्वेश्चन इसे बनता है दोस्त कि इमेज कहां पे रखेंगे तो कहां पे बनेगा। जैसे ऑब्जेक्ट का प्लेसमेंट कहां पे होगा तो इमेज कहां पे बनेगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कॉम्पिटिटिव लेवल के लिए भी। इससे न्यूमेरिकल बहुत सारा बनता है, प्रॉब्लम बहुत सारे आते हैं। इसको हम लोग अगले सेशन में पढ़ेंगे दोस्त कि आखिर हमारा ये जो spherical mirror है इसमें इमेज का फॉर्मेशन कैसा होता है, रियल इमेज बनता है, वर्चुअल इमेज बनता है, कहाँ पे ऑब्जेक्ट रखने पे कहाँ पे इमेज बनता है। अगले वीडियो में दोस्त हम लोग इसी के बारे में चर्चा करेंगे, कहाँ पे ऑब्जेक्ट रखने पे कहाँ पे इमेज बनता है। ठीक है दोस्त, इसको ध्यान से बना लीजिएगा, इसका नोट्स बनाइएगा, नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। और मिलते हैं अगले वीडियो में।